एक दिन kauwa आराम से लेटा हुआ था और chidiya खाना बना रही थी। वैसे तो वो दोनों हमेशा सारा काम साथ ही करते थे, लेकिन इस बार बात कुछ अलग थी। हुआ ऐसा कि एक दिन chidiya aur kauwa स्टैपू खेल रहे थे। बड़ा मज़ा आ रहा था और खेलते खेलते अचानक से कौवे का पैर जोर से पत्थर पर पड़ गया।
मर गया, मर गया।
kauwa दर्द में चिल्लाया। chidiya और खरगोश कौवे को तुरंत ही डॉक्टर के पास ले गए और डॉक्टर ने बड़ी सी पट्टी लगा दी। उन्होंने कहा कि कम से कम पाँच छः दिन पैर को आराम देना और कुछ काम मत करना। बस उसी दिन से बेचारी chidiya को ही सारा काम करना पड़ रहा था। उसके पास और कोई चारा भी तो नहीं था। वो sabziyan लाती, घर साफ करती, खाना बनाती, कपड़े धोती, सब कुछ करती। लेकिन अब पाँच दिन हो गए थे। उसे उम्मीद थी कि kauwa जल्द ही ठीक हो जाएगा। पाँच दिनों में उसने कौवे से कोई काम नहीं करवाया था जिससे kauwa जल्द ही ठीक हो जाए। एक दिन खरगोश उनके घर आया कौवे का हालचाल पूछने। और कौवे भाई कैसे हो? अब तो थोड़ा बहुत चलना शुरू कर दिया होगा।
कहाँ खरगोश भाई, अभी भी पैर में काफी दर्द है। कोशिश तो की थी लेकिन चला ही नहीं जा रहा।
ओहो, मतलब chidiya रानी को अभी कुछ दिन और अकेले काम करना पड़ेगा। कोई बात नहीं खरगोश, कौवे के पैर को अच्छे से ठीक होना ज़रूरी है। एक दिन chidiya मार्केट जा रही थी। घर का सामान कुछ खत्म हो गया था। कौवे, मैं ज़रा मार्केट जा रही हूँ, थोड़ा सामान लाना है। मैं एक घंटे में आ जाऊंगी, फिर हम खाना खाएंगे।
ठीक है chidiya.
और हाथ सर के पीछे करके सोफे पर लेटकर आराम से टीवी देखने लग गया kauwa। chidiya थोड़ी ही दूर गई थी कि अचानक से उसे याद आया कि मैं पैसे तो लाए ही नहीं, और पैसे लेने वो वापस घर की तरफ चल दी। उसने चाबी से दरवाज़ा खोला और किचन में किसी के चलने की आवाज़ आ रही थी।
अरे, घर में कौन है? kauwa तो टीवी देख रहा है और चल भी नहीं सकता। उसने किचन में झांक कर देखा और ये क्या, वहां तो kauwa आराम से घूम रहा था। उसके पैर में किसी तरह की लचक या तकलीफ नहीं दिख रही थी। उसने फ्रिज खोला, चॉकलेट निकाली और बाहर की तरफ आने लगा। chidiya फटाफट से छुप गई और kauwa चॉकलेट लेकर टीवी देखने चला गया। chidiya तो हैरान ही रह गई। वो तुरंत ही खरगोश के पास गई और उसे सारी बात बताई। हम्म, मतलब kauwa हो गया है alsi kauwa। alsi kauwa? हाँ, अरे तुम समझी नहीं, कौवे को आराम की आदत पड़ गई है। उसको सब कुछ करा हुआ मिलता है, तो इसी तरह आराम से रहने के लिए वो पैर में दर्द का अब नाटक कर रहा है। असल में तो उसका दर्द ठीक हो चुका है। अच्छा, तो ये बात है, अब समझी। तो अब हमें उसे रंगे हाथ पकड़ना चाहिए। मेरे पास एक आइडिया है। कौवे को चॉकलेट बहुत अच्छी लगती है ना, तो तुम उसे बोलो कि खरगोश के साथ चॉकलेट फैक्ट्री जाने का प्लान बनाया है और वो कोशिश करे चलने की। देखना वो मना नहीं करेगा और फिर उसकी चोरी पकड़ी जाएगी। chidiya घर गई और खरगोश ने जैसा बोला था वैसा किया। कौवे कौवे, पता है खरगोश ने चॉकलेट फैक्ट्री जाने का प्लान बनाया है, हम सब चलेंगे, कितना मजा आएगा।
लेकिन chidiya, तुम तो जानती ही हो कि मेरे पैर में चोट लगी हुई है, मैं कैसे जाऊं?
हम तुम्हारी हेल्प करेंगे, वहाँ टेस्टी चॉकलेट के सैंपल्स भी मिलेंगे, चलो ना।
नहीं chidiya, तुम चली जाओ, मैं हमारे घर की चॉकलेट खा लूँगा, मैं नहीं जा पाऊंगा।
kauwa तो गया ही नहीं और chidiya को जबरदस्ती खरगोश के घर दो घंटे निकालने पड़े, ये कहकर कि वो चॉकलेट फैक्ट्री जा रही है। अरे खरगोश, कमाल की बात है, kauwa तो तैयार ही नहीं हुआ आने के लिए। इसका मतलब है कि kauwa पूरी तरह से आलसी बन गया है। उसका अब कुछ करने का मन ही नहीं करता, उसको बस आराम से लेटकर टीवी देखना है। हमें कुछ और सोचना पड़ेगा।
आइडिया! कौवे को कॉकरोच से बहुत डर लगता है। जब वो टीवी देख रहा होगा तो वहाँ पर हम एक कॉकरोच छोड़ देंगे और फिर देखना कि वो कैसे बैठा रहेगा। बहुत बढ़िया chidiya, ये आइडिया तो कभी फेल नहीं होगा। तो देरी क्यों, आज शाम को ही करते हैं ऐसे। शाम को chidiya खरगोश की इंतज़ार कर रही थी। जैसा कि उन्होंने प्लान किया था, वो बिना बेल बजाए घर में आया और एक बॉटल में एक बड़ा सा कॉकरोच लाया था। अरे, इस बॉटल को मुझसे दूर रखो। वो दोनों चुपचाप से कौवे के कमरे में गए और वहां पर कॉकरोच छोड़ दिया। दो मिनट के बाद जब कौवे ने कॉकरोच को देखा तो वो सोफे से कूद पड़ा।
chidiya जल्दी आओ, कॉकरोच आओ।
chidiya और खरगोश कमरे में पहुंचे और kauwa सारे में इधर उधर भाग रहा था। खरगोश ने फटाफट कॉकरोच को पैर से विंडो के बाहर कर दिया। kauwa भागा भागा खरगोश के पास आया और बोला,
थैंक यू खरगोश भाई, मैं तो डर ही गया था।
अरे लगता है तुम्हारी टांग तो बिल्कुल ठीक हो गई। kauwa दो मिनट चुप रहा। उसको अचानक से रियलाइज हुआ कि उसका राज खुल चुका था और वो chidiya और खरगोश के सामने भाग रहा था।
आ, हाँ, लगता है ठीक ही हो गई। आ, हाँ, अब कोई दर्द नहीं है।
लगता है कॉकरोच अपने साथ तुम्हारा दर्द भी ले गया। बहुत अच्छा कौवे, आज रात का खाना तुम बनाकर मुझे दो। इतने दिन काम करके मैं थक गई हूँ, मुझे भी थोड़ा आराम चाहिए। और ये कहकर chidiya टीवी देखने बैठ गई। तो बच्चों, आपने देखा कि कौवे ने आलस में बेचारी chidiya को कितना परेशान किया।